ओके तो जैसे मैंने कहा था ये राइटर स्ट्राइक एक ना एक दिन सारी की सारी पिच्चर को खा जाएगी और बिल्कुल वैसा को ऐसा ही हुआ जो लोग मुझे रोस्ट वर्ज पे फॉलो कर रहे हैं उनको पता हुआ कि हम लोग राइटर स्टाइक के एक एक मूमेंट को कवर करते चले आ रहे हैं और हमको पता था कि ये दिन हमको देखने को मिलेगा आज नहीं तो कल और देखो हो गया Marvel के Face 5 और Face 6 की सारी की सारी पिच्चरे डिले होगे सिवाए एक के क्योंकि वो अपने आप में exception है तो इक एक करके सारी पिच्चरों पे बात करना शुरू करते हैं सबसे पहले Face 5 के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहली पिच्चर जो Face 5 में रिलीज होने वाली थी वो थी Captain America a Brave New World जो पहले New World Order थी उसको रिनेम किया गया और वो पहले रिलीज होने वाली थी 3 मही 2024 को लेकिन अब उसको डिले कर दिया गया है 26 अगस्त 2024 पे लेकिन जिन्दा की कोई बात ने है क्योंकि तीन मही को आपको Marvel की उससे ज्यादा अच्छी highly anticipated पिच्चर देखने को मिलने वाली है क्योंकि Deadpool 3 जोकी 8 November 2024 को रिलीज होने वाली थी राइटर स्ट्राइक में जहां पर पिच्चर डिले होती जा रही है वहां पर इसको पहले रिलीज कर देंगे और थोड़ा बहुत भी नहीं 6 महीने पहले क्योंकि अब ये आ रही है 3 मही 2024 को विच इस पूरी स्लेट में हम आगे जितनी पिच्चरों के बारे में बात करेंगे वो सारी की सारी डिले हुई है सिवाई डेडपूल के 6 महीने प्रीपॉन कर दिया गया है और देखो सुनने में अच्छा लगता है क्योंकि हम डेडपूल 3 को लेकर काफी excited है इसमें बहुत सारी बड़ी बड़ी चीजे होने वाली है लेकिन ये सारी चीजे मुझे थोड़ा सा तरा भी देती है क्योंकि ह हम लोग इस पिच्चर को लेकर बहुत hyped up है और इसमें ना कोई भी गलती नहीं होनी चीजे कोई भी नहीं विकाज अगर हुज जैक्मान इतने टाइम बाद रिटर्न कर रहे हैं तो इसको छोड़के अगले मूवी के बारे में बात कर लेते हैं तो अगली डिले होने वाली मूवी है थंडर गोल्स जो कि पहले रिलीज होने वाली थी 26 जुलाई 2024 और अब उसको डिले करके पहुचा दिया गया है 20 दिसमबर 2024 पे अगर आप सोच रहे हो कि ऐसा क्यूं है तो इसका कारण भी ऑब्वेस है राइटर स्ट्राइक लेकिन दिसमबर का स्लॉट डिसनी ज खाली रखना पसंद करता है क्योंकि वहाँ पर उनके अफ़तार मूवी आती है बट अगले साल ये चीज नहीं होगी ऐसा क्यूं है मैं आगे बताऊंगा इसके बाद अगली डिले होने वाली मूवी है ब्लेड जो की 6 सितंबर 2024 को रिलीज होने वाली थी लेकिन अब उसको दिले करके पहुचा दिया गया है स्वीट 14 फेबरुरी 2025 में मतलब वालंटाइन डे के दिन अगर आपके पास डेट है तो आप ब्लेड देखने जा सकते हो देको ब्लेड के डिले को लेकर ना मैं परस्नली बिल्कुल भी सप्राइज नहीं हूँ क्योंकि इसकी ये सोलो मुवी हमें देखने को मिले और उसके आगे ना वो कैंग डाइनस्टी में अपियर होगा ना सीकेट वास में अपियर होगा क्योंकि उसको लेकर कोई कॉन्क्रीट प्लांस बना ही नहीं पा रहे हैं लोग ना तो राइटर फाइनलाइज हो पाता है राइटर फाइ डिले होना बहुत जादा ओव्यस था फिर इसके बाद हम लोग आते हैं फेज 6 की दूसरी मूवी पे जो की है Fantastic 4 ये पहले 14 फरवरी को रिलीज होने वाली थी क्योंकि पहला परिवार है वैलेंटाइन स्टे के दिन लेखने जाते अपनी डेट को लेके लेकिन अब इसको पुश कर दिया गया है 2 माई 2025 को और जिन लोग को पता है उन लोग को पता है कि 2 माई 2025 को कौन से पिच्चर रिलीज होने वाली थी Avengers Kang Dynasty तो चिंता की कोई बात नहीं क्योंकि वो भी डिले हो चोई Fantastic Four, obviously यह सारी की सारी पिच्चर है राइटर स्ट्राइक की वज़े से डिले होई है लेकिन Fantastic Four के साथ अभी दूसरे करम काट चल रहे है इन लोगों की अभी तक कास्टिंग फाइनलाईज नहीं हो बाई है बहुत लंबे समय से हम लोग यह सुमते आ रहे हैं कि Fantastic Four की कास्टिंग चल रही है, चल रही है, चल रही है लेकिन यह लोग किसी भी फाइनल कॉंक्रीट डिसिजन पर नहीं पहुँच पाए और Fantastic Four एक ऐसी टीम है जो कि आने वाले Marvel के जित्ते भी फेसे हैं उनमें बहुत बड़ा पार्ट प्ले करेंगे और बहुत इंपोर्टन भी इसी वज़े से यह कास्टिंग बहुत जादा इंपोर्टन हो जाती है और Marvel आस्टू नेल इट डाउन एनिहाउ जो लोग यह चीज को लेकर परिशान थे कि 2 मई 2025 को Fantastic Four आएगी तो फिर Kang Dynasty कहाँ शिफ्ट होगी तो Kang Dynasty पूरे एक साल आगे शिफ्ट हो चुकी है मतलब 1 मई 2026 में अगर मेरे से पूचा जाए तो यह काफी अच्छा मूव है क्योंकि इनको Kang Dynasty पे काम करने के लिए काफी समय मिल जाएगा और ऐसे में थोड़ा सा Groundwork भी लेक किया चाह सकता है मुझे पहले ऐसा लग रहा था कि Kang Dynasty वुस कमिंग आउट टू सून और बाकी की पिच्चरों को भीट करने का रूम नहीं मिल रहा था लेकिन अब ऐसा नहीं होगा अब Kang Dynasty जो है वो 1 मई 2026 को रिलीस होगी लेकिन ये रिलीस डेट Secret Wars की थी तो Secret Wars को भी डिले कर दिया गया है पूरा एक साल जो अब रिलीस होगी 7 मई 2027 को लेकिन Fantastic Four, Kang Dynasty और Secret Wars के बीच पूरे एक-एक साल का gap है तो क्या इसका मतलब ये है कि Marvel वाले मई 2025 और मई 2027 के बीच में सिर्फ दो ही मुवीज रिलीस करेंगे ऐसा हो ये नहीं सकता ये सिर्फ gaps हैं जिनको हम फिल करेंगे चार ऐसी पिच्चरे हैं जिनने लेकर मैं confirm हूँ कि ये रिलीस तो होगी लेकिन ये कब इसे लेकर शौरेटी नहीं है सबसे पहले आती है Tom Holland की Spider-Man 4 जिसके ओपर काम चल रहा है हाली में Tom Holland ने इस बात का confirmation भी दिया कि उनकी Spider-Man 4 को लेकर मीटिंग भी हुई है लेकिन राइटर स्थाइक की वज़े से वो आगे नहीं बढ़ पाई अगर ये मुवी फेंटास्टिक 4 और कैंग डाइनिस्टी के बीच में रिलीज होती है तो इसके ओपर groundwork करने के लिए इनको sufficient time मिल जाएगा और ऐसे में हमारा friendly neighborhood Spider-Man कैंग डाइनिस्टी में fit भी हो जाएगा कैसे करके पर इसके बाद जो दूसरी मूवी आती है वो है Shang-Chi Part 2 अब Shang-Chi Part 2 को लेकर मैं थोड़ा सा चूडिया मैं आप मैं बता आप लोग नहीं मानो लेकिन मेरे को strong connection फील होता है भाई अब तू पता नहीं वो हो गया पर लेकिन है Kang की चूडिया है वो और इसी वज़े से मुझे लगता है कि Kang Dynasty में Shang-Chi और उसके बीच कोई ना कोई connection दिखाने की कोशिश करेंगे जिस वज़े से प्रॉबेबली ये Shang-Chi का जो second part है वो Kang Dynasty के बाद रिलीस होगा पिर इसके बाद आता Doctor Strange का third part जो I also think की Kang Dynasty के बाद रिलीस होगा मुझे लगता है कि हमारे डाक साब जोए Kang Dynasty में अपियर नहीं होने वाले है वो सीधे Secret Wars में आएंगे कि कि वो गय है Clea के साथ Incursions को रोपने and Kang Dynasty में हमें नए Avengers देखने को मिलेंगे पुराने वाले नहीं लेकिन हाँ Kang Dynasty के पहले जो मुवी आ सकती है वो probably Eternals 2 होगा I mean Eternals के end में हमने थोड़ा सा से वेक सा सीन देखा था कि वो बड़ा सा Celestial था वो सारे के सारे Eternals को उठा के लिए जाता है और फिर उनका क्या होता है उसके बाद से हमको नहीं पता लेकिन हमको ये मालूम है कि Eternals 2 पे काम चल रहा है तो हो सकता है कि Eternals 2 हमको Kang Dynasty से पहले देखने को मल जाए सारे के सारे नए Super Heroes है इनको हो सकता है कि Kang Dynasty में यूज कर लिया जाए लेकिन हाँ अगर ये मूवीज दिले हुई है तो अच्छा ही है चाहे कारण कोई भी हो लेट देम कोक और वाई Deadpool के साथ तो मुझे पता निक क्या ही कान चल रहा है Deadpool की पिच्चर अकेली exception लगद Deadpool की पिच्चर Deadpool खुदी बना रहा है बट ठीक है जो कुछ भी है लेकिन इसके साथ ही साथ सिर्फ ये पिच्चरे नहीं है जो डिले हुई है James Cameron की अफ़तार मुवीज जो है उन पे भी अच्छा खासा डिले पड़ गया है जो अफ़तार 3 थी वो 20 दिसमबर 2024 को रिलीज होने वाली थी वो डेट अप मिल चुकी है थंडर बोल्स को और इसके बदले हमें अफ़तार 3 देखने मिलेगी दिसमबर 2025 अफ़तार 4 देखने मिलेगी दिसमबर 2029 और अफ़तार 5 देखने मिलेगी दिसमबर 2031 तब तक तो आप खुदी हाइडरोगानस से सीख लोगे खरी हमें जो कुछ भी जानने को मिला है मुझे लगता है कि टेप आइसबर्ग है इसके बारे में और भी जादा डीटेल्स प्राव बेभी सांडिया को कॉमिक कॉन में रिवील करी जाएंगी जो अगले मही ने जुलाई में टेक प्रेस करने वाला है और परसनली आयम क्राइंड ओफ एक्साइड फॉर इट लिगे इसके बारे में आपका क्या सोचना है मुझे कमेंट में आना मत बूला तो विध दाट विइंग से आम लोग इस वीडियो के यहीं पर रप करेंगे पसंदा है तो लाइक करना शेयर करना और सब्स्क्राइब करना मत बूला तो जान से फेले कॉमिक वर से मैं हूं मोहित और आप सभी लोग डेड़ पूल बनो ब्लेड नहीं